Good morning students, how are you? Students, today we will read the chapter The Adventures of Toto. This is your Moments books second chapter written by Ruskin Bond. We will read the complete summary of this story. This story describes how a grandfather was fond of animals. बेटा आप लोग भी एनिमल्स को पसंद करते हो ना? तो इसमें कहानी में जो है दादाजी हैं वो जानवरों को पालने का उनको बहुत ही शौक था। He bought a monkey namely Toto from a tonga driver for five rupees. वो जो है एक मंकी को, बंदर को खरीदते हैं जिसका नाम टोटो है, एक टांगा ड्राइवर से पाँच रुपए में। The tonga driver used to keep the monkey tied up a feeding a feeding trough. वो जो टोंगा ड्राइवर था बेटा वो हमेशा ही उस बंदर को फीडिंग ट्रो मतलब जहाँ पर उस उसने फीडिंग मतलब फीड देता था ना उनको, घास वगैरह डालता था आ, घोड़ों को अपने, तो उसी के साथ वो उसको बांध देता था। As a grandfather had his own private zoo, he so he decided he would add Toto to his zoo. Grandfather का, दादाजी का जो था अपना खुद का एक प्राइवेट जू था, चिड़ियाघर था, इसीलिए उन्होंने सोचा कि वो इस टोटो को खरीद ले और उसी अपने जू में जो है, अपने चिड़ियाघर में जो है वो उसे रख लेगा। टोटो अ प्रेटी मंकी, टोटो जो था वो एक बहुत ही सुंदर बंदर था। His fingers were quick and he used his tail as a third hand. उसकी जो उंगलियां थी वो बड़ी तेज़ी से चलती थी और उसकी जो पूंछ थी बेटा वो तीसरे हाथ की तरह उसके साथ काम करती थी। He used it to hang from a branch of a tree. वो हमेशा ही अपनी पूंछ का इस्तेमाल जो था वो वृक्षों की ब्रांच टहनियों पर चढ़ने के लिए किया करता था। His presence was kept secret from grandmother as she did not like animals. अब जो है उसके दादाजी उस टोटो को घर पे ले आए हैं और क्या के रखा, लेकर आए हैं, लेकिन उन्होंने अपनी पत्नी से मतलब ग्रैंड मदर से ये छुपा के रखना है, रखा है कि वो जो है घर में एक किसी बंदर को लेकर आए। क्यों? क्योंकि दादी जी को तो जो था जानवर पसंद नहीं थे। टोटो वॉज वेरी नोटी, लेकिन जो टोटो था वो तो बहुत ही नोटी था, शरारती था। One day he disturb many things in the room. जिस रूम में उसे रखा गया था उस रूम में उसने एक दिन बहुत सारी चीज़ें खराब कर दी। Therefore grandfather decided to transfer him to a big cage where other animals lived. इसीलिए फिर पहले तो छुपा कर रखा हुआ था एक रूम में, जब उनको पता चल गया तो दादाजी ने क्या किया, निश्चय किया कि अब जो है उसे बड़े से पिंजरे में ले जाते हैं जहाँ पर दूसरे जानवरों को रखा गया है, वहाँ पर ले गए। But Toto did not allow any of his companions to sleep at night. वहाँ पर और भी बहुत सारे पालतू जानवर थे, खरगोश थे, बहुत सारे जानवर थे, लेकिन टोटो जब वहाँ पर उस पिंजरे में रहने लगा तो उन्होंने उसने जो है अपने कंपेनियंस, अपने साथियों को किसी को भी रात को सोने नहीं देता था, बहुत ही शरारतें किया करता था।
नेक्स्ट डे मतलब काफ़ी दिन हो गए जब वो ऐसे शरारतें करते हुए, तो एक दिन उस अगले दिन grandfather was to go to collect his pension in Saharanpur. He decided to take Toto along with him. जब काफ़ी शरारतों के बाद कोई नेक्स्ट अगला दिन आया तो दादाजी ने सोचा, उसने उन्होंने जो है पेंशन लेने के लिए सहारनपुर जाना था, तो उन्होंने निश्चय किया कि क्यों ना टोटो को भी मैं अपने साथ ही ले जाऊँ। A big black canvas kit bag was arranged to take Toto so that he could not escape. Toto को ले जाने के लिए उन्होंने एक बड़ा काले रंग का बड़ा सा कैनवस किट बैग तैयार किया ताकि उसमें वो टोटो को डाल के ले जाए, ताकि जो है जो टोटो है मतलब मंकी जो है वो कहीं भाग ना जाए। On the way to Saharanpur Toto suddenly poked his head out of the bag which resulted in payment of three rupees to the railway ticket collector. जब रेलवे स्टेशन पर पहुंचा, जब वो ग्रैंडफादर जो थे अपनी टिकट लेने लगे, तो उसी समय जो है उसी टिकट कलेक्टर के पास मतलब वहीं पर जो है टोटो ने एकदम से अपना सिर जो है वो बाहर निकाला उस बैग में से, जिसकी ओर जो है रेलवे टिकट कलेक्टर ने जहाँ पर वहाँ पर जो है उसको उसको देख लिया और उसने जो है मंकी के तीन रुपये किराया ले लिया। आफ्टर रीचिंग एट होम, जब वो घर पे पहुँचे वापस, when Toto was finally accepted in the house he was given a comfortable home in the stable. अब घर पे सभी को पता लग गया था कि टोटो आया है घर में, तो सभी ने जब उसे एक्सेप्ट कर लिया कि चलो इसे घर पे रखा जाए, तो उसे जो है बड़ा ही आरामदायक घर दिया गया। स्टेबल होता है अस्तबल, अस्तबल में उसे रहने की जगह दी गई। But he kept troubling Nana. Nana जो है वहाँ पर एक जानवर था, कौन था? फैमिली डंकी, उनका एक मतलब परिवार का ही डंकी था, गधा था, उसके साथ उसे रखा गया, लेकिन वो उसको भी बहुत तंग करता था। Toto and Nana never become friends. और टोटो और नाना जो थे वो कभी आपस में दोस्त ही नहीं बन पाए, मतलब काफ़ी टाइम तक वो उनके साथ रहा, लेकिन टोटो जो था वो हमेशा ही शरारतें करता रहता था। He was a mischievous. A great treat for Toto was warm water bath in the winter evening. और वो क्या था, उसको खुशी किस चीज़ से मिलती थी? टोटो जो था वो सर्दियों की शाम को उसे गर्म पानी से नहाना बहुत अच्छा लगता था। One day a large kettle was left on fire with water to boil for tea. एक दिन जो है घर वालों ने चाय के लिए आग पर जो है काफ़ी बड़ी कैटल रखी हुई थी, पानी उबाला जा रहा था, चाय बनानी थी उन्होंने। तो तभी जो है टोटो ने क्या किया, he check the warm water and enter the kettle for bath. उसने देखा कि यहाँ पर तो गर्म पानी है, वो जल्दी से आया और उस कैटल में आकर नहाने के लिए बैठ गया। तो वो बहुत ही मतलब मिस्चीवियस था, इतनी शरारतें करता रहता था सारा दिन घर पे, मतलब तंग भी बहुत थे सारे घर वाले।
Soon grandfather decided that Toto was not the type of pet to be kept in the house. जब वो बहुत सारी शरारतें करता रहा, उसमें कोई सुधार नहीं आया, तो एक दिन ग्रैंडफादर ने, दादाजी ने डिसाइड किया कि टोटो जो है वो इस प्रकार का जानवर है जिसे जो है पालतू बनाकर घर पर नहीं रखा जा सकता। So he find the tonga driver and sold Toto back to him for three rupees only. इसीलिए फिर उन्होंने क्या किया, उस टांगा ड्राइवर को ढूंढा और उसको दोबारा जो है वो टोटो बेच दिया सिर्फ तीन रुपए में। सो स्टूडेंट्स, इससे हमें पता चलता है कि कई जानवर ऐसे होते हैं जिन्हें जो है हम घर पे पालतू बनाकर नहीं रखा जा सकता, जैसे कि Toto. So student, this is your second chapter. You have to read in your book also, and I am giving you some question answer you will write in your notebook. Thank you. Have a nice day.